हेलो डियर श्टूडेंट्स स्वागत आप सभी का हमारे इस प्रांजल यूपी बोर्ड इंगलिस सी यूट्यूब चैनल के अंतरगत प्यारे बच्चों आजम रेंबो क्लास फोर्थ के लेसन नमबर एट्थ का क्वेशन आंसर कवर करने वाले हैं जिसका टाइटल है टू प्रीसियस जैम्स प्यारे बच्चों इस चैप्टर का हिंदी अनुवाद और भावार्थ हमने अपनी पिछली वाले वीडियो में ही कवर कर लिया था जो कि हमारे चैनल की प्लेलिस में मौजूद है जिन बच्चों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले वे उस वीड पर जिसका टाइटिल है टू प्रीसियस जैम्स प्यारे बच्चों आपकी बुक में कुछ न्यू वर्ट्स दिये गए हैं तो सबसे पहले हम इन न्यू वर्ट्स को देख लेते हैं फिर हम अपने कॉम्प्रेहेंसन क्वेस्टन की तरफ आगे बढ़ेंगे तो आज का हमारा पहला वर्ट है ट्रेवलर ट्रेवलर का मतलब होता है यात्री नेक्ष्ट वर्ट है डेन्स डेन्स का मतलब होता है घना हमारा नेक्ष्ट वर्ट है थ्रस्टी थ्रस्टी का मतलब होता है प्यासा हमारा अगला वर्ट है सेल्टर सेल्टर का मतलब होता है पनाह या सरण Next word है Realizing Realizing का मतलब होता है समझ करके या फिर जान करके हमारा अगला word है Offered Offered का मतलब है पेसकस किया या कुछ देने का प्रस्ताव दिया हमारा Next word है Precies Precies का मतलब होता है Unmol या बहमोल और हमारा Last word है Gems Gems का मतलब होता है रत्न तो प्यारे बच्चों ये थे आपके कुछ New Words चलिए अब हम अपने Comprehension Question की तरफ चलते हैं Comprehension Questions के अंतरगत जो Question दिया जा रहा है वो है Answer the Following Questions नेमने लिखित प्रश्नों के उत्तर दिजिए आप देखिए इसके अंतरगत आपके पास 5 Question है A, B, C, D और E, आपको इन सारे Questions के आंसर लिखने है तो देखिए हमारा पहला Question है Question No. A Where was the traveler passing through यात्री कहां से होकर के गुजर रहा था या जा रहा था तो इसका आंसर हो जाएगा The traveler was passing through a dense forest यात्री एक घने जंगल से होकर के गुजर रहा था हमारा Next Question है Question No. B How did the children help the traveler? बच्चों ने उस यात्री की किस प्रकार से मदद की? तो इसका आंसर हो जाएगा The children gave him little water and saved his life बच्चों ने उसे थोड़ा सा पानी दिया और उसके जीवन की रक्षा की हमारा Next Question है Question No. C Why did the traveler offer some money to the old lady? उस यात्री ने उस बूढ़ी महिला को क्यों पैसों की पेश्कस की? या उस बूढ़ी औरत को उस यात्री ने पैसे क्यों देना चाहा? तो इसका आंसर हो जाएगा The traveler offered some money to the old lady because she gave him food and shelter अब चूकि उस व्रिद्ध महिला ने उस यात्री को खाने के लिए भोजन दिया था और उसे रहने के लिए आस्रे दिया था इसलिए उस यात्री ने उस व्रिद्ध महिला के सामने पैसों की पेश्कस की? हमारा अगला question है question number D Did the old lady accept his help? क्या उस व्रिद्ध महिला ने उस यात्री के द्वारा दिये जाने वाली सहायता को स्वीकार किया? या उसके द्वारा दिये जाने वाले पैसों को स्वीकार किया? तो इसका आंसर हो जाएगा No, the old lady did not accept his help उस व्रिद्ध महिला ने उसके द्वारा की जाने वाली सहायता को स्वीकार नहीं किया या उसके द्वारा दिये जाने वाले पैसों को स्वीकार नहीं किया हमारा last question है question number E Who were the two precious gems for the lady? कौन उस व्रिद्ध महिला के दो बहुमूल्य रत्न थे? तो इसका अंसर हो जाएगा हर बोथ children were the two precious gems for the lady उसके दोनों पुत्र उसके लिए दो बहुमूल्य रत्न थे तो प्यारे बच्चों इस तरह से हमारा comprehensive question यहीं समाप्त होता है चलिए हम word power की तरफ चलते हैं word power के अंतरगत जो question दिया जा रहा है वो है complete the given word ladder अब देखे word का मतलब तो होता है सब्द लेकिन ladder का मतलब होता है सीड़ी यानि कि सब्द सीड़ी दी गई सब्द सीड़ी को पूरा करना है आपको आप देख सकते हैं आपकी book में हरे color में एक सीड़ी बनी हुई है जिसमें कुछ सब्द लिखे गए हैं और कहीं कहीं पे खाली अस्थान भी दिया गया है उनी खाली अस्थानों को सही सब्दों की सहायता से आपको भर देना है कुछ symbols भी बने हुए हैं जैसे एक तितली बनी हुई है एक कमल का fool है एक केला है एक पक्षी है और एक star बना हुआ है और last में एक ring बनी हुई है तो ये सब clue दिये गए हैं एक संकेत दिये गए हैं जिसकी सहायता से आपको वाक्यों को पूरा करते हुए इस सब्द सीड़ी को भर देना है तो आईए देखते हैं हमारा जो पहला वाक्य है a butterfly is beautiful तितली सुन्दर है यहाँ पे एक सब्द भरा गया beautiful यही beautiful सब्द आपकी सबसे पहली सब्द सीड़ी में भर दिया गया है जिसमें कुल 9 spellings थी और इसमें कुल 9 खाने भी थे कि कुशी प्रकार से हमें बाकी के सब्द सीड़ी को भी भरना है आए देखते हैं हमारा दूसरा वाक्य है lotus is lovely हम यहाँ पे क्या भरेंगे lovely और इस सब्द को हम दूसरी वाली सब्द सीड़ी में भी भर देंगे हमारा अगला वाक्य है a banana is yellow केला पीले रंका है यहाँ पे हम क्या भरेंगे yellow y e double l o w और इस spelling को हम तीसरी वाली सब्द सीड़ी में भी भर देंगे हमारा चौथा वाक्य है these are the wings of a bird यह एक चिडिया के पंक है अब देखिए चिडिया बनी हुई है जो की उड़ रही है उसके पंक दिखाई दे रहे है तो यहाँ पे हम क्या भरेंगे wings और इस सब्द को हम चौथी सब्द सीड़ी में भी भर देंगे हमारा अगला वाक्य है जिसमें पहला ही अस्थान रिक्त कर दिया गया है आगे लिखा गया है ट्रिंकल्स इन दे स्काई अट नाइट अब कौन सी ऐसी चीज होती है जो रात्री के समय में आकास में चमकती है तो वो होता है तारा या फिर तारें तारें जो है वो रात में आकास में चमकते हैं तो यहाँ पे हम क्या भरेंगे स्टार यहाँ पे हम क्या भर देंगे स्टार स्टार का मतलब होता है तारा और यहाँ पे दीखे चार खाने भी बने हुए है Spelling क्या है? S-T-A-R तो हम यहाँ पे star भर देंगे और हमारा last question है We put ring in our finger We put ring in our finger हम अपनी उंगली में ring को पहनते हैं या अंगूठी को पहनते हैं तो यहाँ पे हम क्या भर देंगे? Ring R-I-N-G तो प्यारे बच्चों इस तरह से हमारा यह question भी यही समाप्त होता है आप आजाए अपने अगले question पर Language Practice के अंतरगर Language Practice के अंतरगर जो question दिया जा रहा है वो है Fill in the blanks by adding ing to the words given in the brackets Bracket में दिये गए सब्दों में ing जोडते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति करिये अब आप देख सकते हैं आपके पास कुछ वाक्य है उन वाक्यों के अंत में कुछ सब्द लिखे गए हैं जैसे हमारा पहला वाक्य है पहले वाक्य के अंत में Bracket में लिखा गया है sit क्लाइमब दीसरे वाक्य के अंत में लिखा गया है प्ले शौथे वाक्य के अंत में लिखा गया है जम्प इन सब्दों में ing जोडते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कर देना है बहुत ही आसान काम है यह आप देख सकते हैं आपकी भुक के दाहिने तरफ कुछ चित्र भी बने हुए हैं इन्हीं चित्रों में जो कृया प्रतिक्रिया बच्चों की दवारा की जारही है उसी के हिसाब से ये वाक्य दिये गए हैं और ब्रैक्ट में कुछ सब्द भी दिये गये हैं तो उनका ing form बनाते हुए हमें इन वाक्यों को पूरा करना है तो आईए देखते हैं हमारा पहला वाक्य है two boys are sitting on a wall दो बच्चे दीवार पर बैठे हैं sit में हम ing जोड़ देंगे और हो जाएगा सब्द sitting हम यहाँ पर क्या भरेंगे? sitting, two boys are sitting on a wall हमारा अगला वाक्य है one boy is climbing up the ladder एक बच्चा सीड़ी पर चड़ रहा है तो यहाँ पर हम क्या भरेंगे? climbing, c-l-i-m-b-i-n-g climbing हमारा अगला वाक्य है the boys are playing football बच्चे football खेल रहे हैं यहाँ पर हम क्या भरेंगे? playing, p-l-a-y-i-n-g playing football मारा लास्ट वाक्य है the boy is jumping लड़का कूद रहा है jumping कर रहा है j-u-y-m-p-i-n-g तो प्यारे बच्चों इस तरह से आज का हमारा यह question answer session यहीं समाप्त होता है आप इस exercise को एक दो बार revise कर लिजेगा और अपनी book में लिख भी सकते हैं आप जितना लिखने की कोशिस करेंगे उतना आपको question answers याद होते रहेंगे जो कि आपकी परिछा की दृष्टी से काफी महत्तोपोड है तो प्यारे बच्चों इनी सारी बातों के साथ आप हमें दीजी इजाज़त मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई